अब ONEWORDSUBSTITUTION में हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं ऐसे ONEWORDSUBSTITUTION जो इंडिकेट करते हैं, जो डिनोट करवाते हैं ग्रुप्स को। ग्रुप्स पीपल के हो सकते हैं, एनिमल्स के हो सकते हैं, बर्ड्स के हो सकते हैं या किसी थिंक, थिंग्स के हो सकते हैं। ग्रुप जो होता है उनके लिए कौन कौन से ग्रुप के लिए कौन कौन सा ONEWORDSUBSTITUTION आता है, ठीक है। तो देखते हैं पहला वर्ड क्या है। पहला वर्ड है एजेंडा। एजेंडा का मतलब क्या होता है, ठीक है, कौन से ग्रुप के लिए ये आता है एजेंडा। तो एजेंडा एक्चुअली में होता क्या है कि किसी भी, किसी भी लिस्ट में जो आइटम्स होते हैं मीटिंग के लिए, यानी कि मीटिंग से पहले कुछ तो बनाए होंगे आप कि ये ये चीज़ें डिस्कस करनी है, ठीक है, उसके लिए यूज़ करते हैं एजेंडा। या किसी बिजनेस, बिजनेस डील में क्या-क्या बात करना है, कौन-कौन सा चीज़ अपना प्रस्ताव रखना है, उसके लिए यूज़ करते हैं एजेंडा, ठीक है। अलायंस का मतलब क्या होता है? अलायंस का मतलब होता है संधि, यूनियन बनाना, एसोसिएशन बनाना, या संधि के लिए क्या यूज़ करते हैं, अलायंस, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा एंथोलॉजी। एंथोलॉजी किसके लिए यूज़ करते हैं? कलेक्शन ऑफ पोएम्स के लिए, ठीक है। पोएम का जो कलेक्शन होता है, पूरा बहुत सारा पोएम है आपके पास, पोएम का जो कलेक्शन है उसके लिए यूज़ करते हैं एंथोलॉजी। और किस चीज़ के लिए यूज़, यूज़ होता है? किसी और राइटिंग के लिए। कोई और रा-, राइटिंग में कुछ और भी हो सकता है, ये हो सकता है कि स्टोरीज हो आपके पास, ठीक है, उसके लिए भी यूज़ करेंगे कि स्टोरी का अगर कलेक्शन है, बहुत सारे स्टोरीज हैं आपके पास, तो उसके लिए भी यूज़ करेंगे एंथोलॉजी, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा अटेंडेंस या रेटिन्यू। अटेंडेंस का मतलब तो हो जाता है कि, कि आप प्रेजेंट हैं कि नहीं है, वो अटेंडेंस हो जाता है। और रेटिन्यू का मतलब ये होता है कि, कि किसी पर्सन के साथ जितने नंबर ऑफ पर्सन्स होते हैं, जैसे मान लीजिए कोई मिनिस्टर है तो उसके आजू-बाजू वाले जो पर्सन होते हैं, एडवाइजर्स होते हैं, असिस्टेंट्स होते हैं, उनके लिए यूज़ करते हैं रेटिन्यू। यानी कि एक पर्सन से रिलेटेड जितने उसके आजू-बाजू हैं, उनके अथॉरिटी में जितने लोग हैं, एडवाइज़र हैं, असिस्टेंट हैं, उनके लिए यूज़ करते हैं रेटिन्यू, ठीक है। जैसे मिनिस्टर के सामने आजू-बाजू बहुत सारे लोग रहते हैं, ठीक है, कोई एडवाइज़र है, कोई असिस्टेंट है, कोई कुछ और है। नेक्स्ट है हमारा ऑडियंस। ऑडियंस का मतलब क्या होता है? दर्शक होता है जो जमा होते हैं किसी पब्लिक इवेंट पे, ठीक है, उसके लिए यूज़ करते हैं ऑडियंस। नेक्स्ट है हमारा बैंड। तो बैंड किस चीज़ से रिलेटेड है, किस ग्रुप से रिलेटेड है? बैंड का मतलब होता है कि अगर ग्रुप ऑफ म्यूजिशियन है या फॉलोअर्स है, उसके लिए यूज़ करते हैं बैंड। जैसे हम लोग, अ, कॉलेज में प्रोग्राम भी होता है तो बैंड को ही बुलाते हैं, किसी बैंड को बुलाते हैं। बैंड का मतलब ग्रुप ऑफ म्यूजिशियन। नेक्स्ट है हमारा बैच। बैच का मतलब होता है एक ग्रुप ऑफ पीपल्स। पीपल्स का मतलब होता है शागिर्द, स्टूडेंट जो होते हैं उसके लिए यूज़ करते हैं पीपल्स। यानी कि जैसे हम लोग बोल, बोलते हैं कौन से बैच में पढ़ते हो, A one batch, A two batch, इस तरह से बात करते हैं ना। बैच, बैच का मतलब होता है कि ग्रुप ऑफ स्टूडेंट बोल सकते हैं, पीपल्स बोल सकते हैं, शागिर्द बोल सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा बैटरी। बैटरी का मतलब क्या होता है? बैटरी एक तो सेल वाला बैटरी होता है, तो सेल यूज़ होता है एक, एक जो घड़ी में लगाते हैं हम लोग उसको बोलते हैं सेल, ठीक है। लेकिन वही अगर छोटा-छोटा सेल बहुत सारा हो जाए तो उसके लिए यूज़ करते हैं बैटरी। लेकिन बैटरी के लिए और एक टर्म है ग्रुप ऑफ हेवी गन्स, यानी कि जैसे, अ, पुलिस स्टेशन हो या आर्मी लोगों का जहाँ पे बहुत सारे गन्स रखे हुए रहते हैं, ठीक है, उस, उसके लिए यूज़ करते हैं battery, a group of heavy guns. Next है हमारा बेल। बेल का मतलब होता है a large quantity of cotton tied in bundle. देखिएगा बहुत बार के ये कॉटन का जो उसको गुच्छा बोलते हैं हम लोग, ठीक है, गठरी, उसके लिए यूज़ करते हैं बेल। नेक्स्ट है हमारा बेंच। बेंच का मतलब होता है, आ, आ, सुने भी होंगे फिल्म वगैरह में, बेंच ऑफ जजेस। बेंच जजेस का मतलब होता है जज या मजिस्ट्रेट से, मजिस्ट्रेट का जो ग्रुप ऑफ the group of जजेस बोल सकते हैं, मजिस्ट्रेट, उनके लिए यूज़ करते हैं बेंच। यानी ऑफिस ऑफ जजेस और मजिस्ट्रेट को क्या बोलते हैं, बेंच बोलते हैं, ठीक है। बेबी का मतलब क्या होता है, बेबी का मतलब होता है लार्ज ग्रुप ऑफ गर्ल्स और लेडीज़ के लिए यूज़ करते हैं बेबी। बेबी का मतलब कि बहुत सारी औरतें एक साथ हैं, ग्रुप है उनका, तो उनके लिए यूज़ करते हैं बेबी। ब्लॉक का मतलब क्या होता है, ब्लॉक का मतलब होता है जैसे हम लोग बात करते हैं लोकल लैंग्वेज में, लोकल लैंग्वेज का ऐसे ही बोलते भी हैं कि मेरा ए ब्लॉक में है, किसी का बी ब्लॉक में है घर है, तो एक्चुअली होता क्या है, ग्रुप ऑफ हाउसेस के लिए यूज़ करते हैं ब्लॉक, ठीक है। जैसे ए ब्लॉक, बी ब्लॉक, तो ग्रुप ऑफ हाउसेस और buildings bounded by four side, उसके लिए यूज़ करते हैं ब्लॉक। नेक्स्ट है हमारा बुके। बुके का मतलब होता है बंच ऑफ फ्लावर्स, गुलदस्ता जिसको बोलते हैं हम लोग, गुलदस्ता को क्या बोलते हैं, बुके बोलते हैं। नेक्स्ट है हमारा ब्रोड। ब्रोड का मतलब क्या होता है, एक group of young birds all born born at the same time. Brood का मतलब ये होता है जैसे मुर्गी वगैरह अपना बच्चे को क्या करता है, वो अंडे में रगड़ता है, रगड़ता है अंडे को, तो थोड़ी देर बाद क्या होता है, बच्चे निकल जाते हैं उससे। तो जब एक साथ बहुत सारे बच्चे पैदा होते हैं उसके लिए यूज़ करते हैं ब्रूड, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा ब्रेस। ब्रेस का मतलब होता है पेयर ऑफ पिजन्स, यानी कि बर्ड और मैमल्स के लिए यूज़ करते हैं क्या, ब्रेस यूज़ करते हैं, ठीक है। यानी कि पेयर, अगर पेयर में है, बर्ड हो या मैमल हो, उसके लिए यूज़ करते हैं ब्रश। स्पेशली किसके लिए, स्पेशली होता है पिजन्स के लिए, यानी कि कबूतर के लिए, ठीक है। तो अगर पेयर में रहता है बर्ड्स या एनिमल, तो उसके लिए यूज़ करते हैं ब्रेस। स्पेशली किसके लिए बात कर रहे हैं, पिजन्स की बात कर रहे हैं। बोर्ड, बोर्ड का मतलब ये होता है कि बोर्ड क्या करता है, डिसीजन लेता है, तो decision making body of directors, उसके लिए यूज़ करते हैं बोर्ड, ठीक है। बोर्ड से ही क्या आता है, डिसीजन आता है कि क्या डिसीजन, क्या करना है, नहीं करना है, तो जो डिसीजन मेकिंग बॉडी होता है उसके लिए यूज़ करते हैं बोर्ड। नेक्स्ट कैश। कैश का मतलब ये होता है कि इसको हम लोग पहले भी पढ़े हैं। कैश का मतलब क्या होता है कि जहाँ पे, जहाँ पे बंदूक वगैरह हाइड करके रखते हैं, आर्म्स वगैरह, ठीक है, आर्म्स वगैरह हार्ड हाइड करके रखते हैं, छुपा करके रखते हैं, एक जगह रखते हैं, ठीक है, उसके लिए यूज़ करते हैं कैश।
नेक्स्ट है हमारा कैरावन। कैरावन आपने मूवी देखी होगी स्वदेश, ठीक है, शाहरुख खान की मूवी है। स्वदेश में वो दिखाया है, एक गाड़ी दिखाई है जिसमें हर तरह के हर तरह के फैसिलिटीज़ होते हैं, ठीक है। आप सो भी सकते हैं आराम से, कुछ खाना वाना भी बना सकते हैं, किचन टाइप का भी होता है, बाथरूम होता है, सब कुछ होता है, तो उसके लिए यूज़ करते हैं कैरावन। और क्या हो सकता है कि group of people travelling with the with their vehicle और एनिमल्स, अगर बहुत सारे लोग और एनिमल्स के साथ व्हीकल के साथ अगर ट्रेवल कर रहे हैं उसके लिए भी यूज़ करते हैं कैरावन, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा कैटलॉग। कैटलॉग का मतलब क्या होता है? कैटलॉग का मतलब होता है लिस्ट ऑफ बुक्स, यानी कि जैसे आप आपको ये मिलता है कि ये ये बुक खरीदना है तो उसको क्या करते हैं आप नोट डाउन कर लेते हैं, तो वो क्या है लुस लिस्ट ऑफ बुक्स जो है उसके लिए यूज़ करते हैं कैटलॉग, ठीक है। या फिर आप अगर एसएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आप पहले कहीं से ना कहीं से बुक का लिख लेते हैं कि कौन कौन सा बुक लेना है, तो उसके लिए उसके लिए यूज़ करते हैं लिस्ट ऑफ बुक्स जो होता है उसके लिए यूज़ करते हैं कैटलॉग, ठीक है। कॉकस, कॉकस का मतलब होता है inner circle of member of government, यानी कि बहुत बार ऐसा भी होता है कि मान लीजिए कोई मिनिस्टर है, मिनिस्टर को मीटिंग करवाना है, ठीक है, तो वो क्या करते हैं अपने खास खास लोगों को ही बुलाते हैं, ठीक है, तो उसका जो इनर सर्किल है उसके लिए यूज़ करते हैं कॉकस, ठीक है। या फिर पीएम को, पी, हमारे पीएम को कुछ मीटिंग करवाना है तो हर तरह के मिनिस्ट्रीज़ को, हर तरह के मिनिस्ट्रीज़ को क्या करते हैं उस मीटिंग में बुलाते हैं, तो वो क्या है उनका इनर सर्किल है, ठीक है। तो इनर सर्किल ऑफ गवर्नमेंट को क्या बोलते हैं, कॉकस बोलते हैं। नेक्स्ट है हमारा क्लिक। क्लिक का मतलब होता है ग्रू, ग्रह, ठीक है, ग्रो, यानी कि एक स्मॉल ग्रुप जो किसी बॉडी से बिलोंग करता है उसके लिए यूज़ करते हैं क्लिक। यानी कि मान लीजिए कोई मिनिस्ट्री है उससे रिलेटेड जितने भी आदमी हैं, ठीक है, मान लीजिए मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन है तो उससे रिलेटेड जितने भी आदमी हैं उसके लिए यूज़ करेंगे हम लोग क्लिक। तो small group of a person belonging to a body, ठीक है। उसके उसके बाद सर्किल, जैसे हम लोग बोलते हैं मेरा मेरा सर्किल जो है वो काफ़ी अच्छा है, यानी मेरे स्टूडेंट, मेरे सॉरी मेरे फ्रेंड का फ्रेंड सर्किल जो है वो बहुत अच्छा है, तो फ्रेंड सर्किल का मतलब क्या होता है, ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स। उसके बाद क्लिक, आगे था ऊपर वाला था क्लिक, नीचे आ गया क्लिक। क्लिक का मतलब होता है जो आपकी सहायता करे, माने आप आपके लिए अपलॉड करे या प्रेज करे, आपकी प्रशंसा करे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्या होता है कि आपने उसको पैसे दिए हुए हुए रहते हैं। जैसे पॉलिटिक्स में होता है कि बहुत बार पॉलिटिक्स में होता है कि ज़बरदस्ती ताली बजवाता है, उसके बाद जुलूस उलूस निकालते हैं आपकी तारीफ़ करने के लिए, ठीक है, उसके लिए यूज़ करते हैं क्लैक, और उनके लिए उनको क्या पैसा भी दिया जाता है, तो उसके लिए यूज़ करते हैं क्लैक। नेक्स्ट है हमारा क्लाउड। क्लाउड का मतलब तो एक तो बादल होता है, और क्या हो सकता है कि बहुत बार देखिएगा कि गेहूँ को खेत में ना ग्रास हॉपर्स टाइप का एक ये आता है, ठीक है, एक कीड़ा आता है, उसके लिए यूज़ करते हैं क्लाउड, क्लाउड उसका उसका ग्रुप आकर के क्या करता है, जो फसल है उसको खा लेता है, उसके लिए यूज़ करते हैं क्लाउड, यानी कि ग्रुप ऑफ लुकास्ट या ग्रासहोपर भी बोल सकते हैं, जो क्या करता है, खेतों को बर्बाद कर देता है। नेक्स्ट है हमारा क्लस्टर। क्लस्टर का मतलब क्या होता है, ग्रुप ऑफ आइलैंड्स, यानी कि आइलैंड का समूह जो होता है, द्वीप का समूह जो होता है, उसके लिए यूज़ करते हैं क्लस्टर। जैसे कि मान लीजिए अंडमान एंड निकोबार में बहुत सारे आइलैंड है, लक्षद्वीप में बहुत सारे आइलैंड है, तो ये उसको क्या बोल सकते हैं, क्लस्टर बोल सकते हैं। कोड, कोड का मतलब क्या होता है, जैसे हम लोग बोलते हैं आईपीसी, इंडियन पेनल कोड, तो एक्चुअली होता क्या है कोड? कोड का मतलब होता है सिस्टमेटिक कलेक्शन ऑफ लॉज, यानी कि जितने भी लॉज हैं उनका सिस्टमेटिक कलेक्शन को बोलते हैं कोड, ठीक है। उसके बाद कॉलोनी या column, a group of people of one race moving in same direction. Colony या कोलम का मतलब ये होता है कि अगर जैसे हम लोग कॉलोनी बोलते हैं कि ये वाला कॉलोनी वो वाला कॉलोनी, यानी कि बहुत सारे लोग आकर के कहीं आकर के बस जाते हैं, ठीक है, सेम रेस के हो सकते हैं और भी तरह के हो सकते हैं, तो एक ग्रुप आकर के कहीं से कहीं से कहीं बस जाता है तो उसके लिए यूज़ करते हैं कॉलोनी या फिर कॉलम, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा कॉन्स्टिलेशन। कॉन्स्टिलेशन का मतलब क्या होता है, सीरीज ऑफ स्टार्स, यानी तारा समूह के लिए यूज़ करते हैं कॉन्स्टिलेशन। नेक्स्ट है हमारा चेस्ट। चेस्ट का मतलब होता है ग्रुप ऑफ ड्रॉअर्स। जैसे एक ड्रॉअर हम लोग जनरली घर में घर में एक ड्रॉअर रखते हैं ताकि कोई छोटा छोटा सामान रखा जाए, लेकिन बहुत सारा अगर ड्रॉअर हो तो उसके लिए यूज़ करते हैं चेस्ट, ठीक है, ग्रुप ऑफ ड्रॉअर्स के लिए। कांग्रेस का मतलब क्या होता है, कांग्रेस पार्टी नहीं है, कांग्रेस का मतलब ये होता है सम्मेलन, ठीक है, मीटिंग, उसके लिए यूज़ करते हैं कांग्रेस। और डेलीगेट्स का मतलब होता है जो रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, मीटिंग ऑफ रिप्रेजेंटेटिव या जि, जिनको आपने असाइन किया हुआ है उनके लिए यूज़ करते हैं डेलीगेट। नेक्स्ट है हमारा कॉन्वे। कॉन्वे का मतलब ये होता है कि एक ग्रुप ऑफ व्हीकल्स या फिर शिप, ट्रक हो सकता है, लोरीज हो सकता है, एक साथ ट्रेवल कर रहे हैं और उसके साथ प्रोटेक्शन भी है। जैसे बहुत बार आ, <clears throat> कोई सेना सेना सैनिक लोग कोई चीज़ लेके के जा रहे हैं तो उसके साथ साथ ना बहुत सारी गाड़ियाँ भी चलती हैं। क्यों? क्यों? क्योंकि प्रोटेक्शन के लिए, जैसे कोई आदमी नेता जा रहा है, ठीक है, तो ये तो ये क्या कॉन्वे का मतलब क्या होता है, ग्रुप ऑफ व्हीकल्स और ship travelling together under protection. Protection के अंदर जब चलता है तो उसके लिए यूज़ करते हैं कॉन्वे। नेक्स्ट है हमारा कॉटेज। कॉटेज भी पढ़ चुके हैं हम लोग। कॉटेज ये क्या होता है, फ्यूनरल प्रोसेसन, यानी कि जब जब कोई आदमी मर जाता है तो उसको ले आ, उसको जहाँ पे भी जलाना है या फिर दफनाना है तो वहाँ तक ले जाने के लिए जो जुलूस निकलता है, जुलूस का मतलब कि लोग, बहुत सारे लोग साथ साथ चलते हैं, उसके लिए यूज़ करते हैं कॉटेज, ठीक है, साथ में जो चलते हैं लोग उसको बोलते हैं कॉटेज। नेक्स्ट है हमारा कोर्स। कोर्स का मतलब क्या होता है, सीरीज ऑफ लेक्चर्स और लेसन्स, यानी कि कोर्स का मतलब हम लोग जैसे बोलते हैं कोर्स कंप्लीट करवा देंगे, तो इसका मतलब ये होता है ना कि बहुत सारे लेक्चर्स हैं, बहुत सारे लेसन्स हैं, सीरीज है उससे, ठीक है, जो कंप्लीट होगा, कोर्स का मतलब यही होता है। नेक्स्ट है हमारा कॉन्फ्रेंस। कॉन्फ्रेंस का मतलब होता है कि मीटिंग ऑफ प्रीचर्स और डेलीगेट्स। तो थोड़ी देर पहले ही बोले डेलीगेट का मतलब क्या होता है, रिप्रेजेंटेटिव होता है, असाइन होता है, ठीक है।
कॉन्ग्रीगेशन, कॉन्ग्रीगेशन का मतलब होता है ए ग्रुप ऑफ वर्शिपर्स, ठीक है, बहुत सारे क्या होता है जो आ, क्या बोलते हैं उनको, वर्शिपर्स का ये हिंदी नहीं याद आ रहा है, ठीक है, देख लीजिएगा एक बार, ठीक है, जो आ, पूजा करते हैं या ये करते हैं, ठीक है, उनके लिए यूज़ करते हैं। क्रू, क्रू का मतलब होता है इस ऑफ सेलर्स मैनिंग शिप, यानी कि मैनिंग का मतलब होता है कि जो पर्सन काम कर रहा है, ठीक है, उसके लिए यूज़ करते हैं manning. इस group of sailors manning ship, यानी कि उनको क्या कर रहे हैं, शिप को चला रहे हैं जो वो जो सेलर्स जो चला रहे हैं जिसको हम लोग बोलते हैं, ठीक है, तो उसके लिए यूज़ करते हैं क्रू। तो सेलर्स किसको बोलते हैं, जो जहाज चलाते हैं, अगर उनका ग्रुप होगा तो उनके लिए यूज़ करते हैं क्रू। नेक्स्ट है हमारा ड्रोव। ड्रोव का मतलब होता है ए फ्लॉक ऑफ कैटल्स, ठीक है, यानी कि मवेशी जानवरों को अगर हम लोग, उनका अगर झुंड है और उसको लेकर के जा रहे हैं, जो ड्राइव कर रहा है उसके लिए यूज़ करता है ड्रोव, ठीक है। फ्लाइट, फ्लाइट का मतलब बहुत सारे पंछी अगर एक साथ उड़ रहे हैं, ठीक है, उसके लिए यूज़ करते हैं, फ्लाइंग बर्ड्स के लिए यूज़ करते हैं फ्लाइट। नेक्स्ट है हमारा फ्लोटिला। फ्लोटिला का मतलब होता है a small fleet of boats. अब फ्लोटिला और फ्लीट दो अलग अलग टर्म है, ठीक है। तो फ्लो फ्लोटिला का मतलब होता है कि बोट्स का अगर ग्रुप हो, ठीक है, छोटे छोटे बोट्स का अगर ग्रुप हो तो उसको लिए यूज़ करते हैं फ्लोटिला। अगर फ्लीट का मतलब होता है शिप, शिप तो जानते हैं बहुत बड़ा होता है, ठीक है, शिप में बहुत सारी चीज़ें आती हैं, तो शिप के लिए यूज़ करते हैं फ्लीट। तो याद रखिएगा फ्लोटिला जो होता है बोट के लिए यूज़ होता है और फ्लीट जो होता है वो शिप के लिए यूज़ होता है, ठीक है। या फिर अगर डिफरेंस ना भी दिया हुआ रहे तो भी चलेगा कि दोनों बोट के लिए यूज़ होता है, ठीक है। अगर ज़्यादा डेप्थ में दिया हुआ रहे तो ऐसे हो सकता है। नेक्स्ट है हमारा गैलेक्सी। गैलेक्सी का मतलब होता है सिस्टम ऑफ मिलियन स्टार्स, ठीक है, उसके लिए यूज़ करते हैं गैलेक्सी। नेक्स्ट है हमारा gallery, a room that contains picture and statue displayed for sale. तो जहाँ पे स्टेचू वगैरह रखा जाता है या पिक्चर्स रखा जाता है एक रूम में, सेल के लिए हो सकता है या देखने के लिए हो सकता है, उसके लिए यूज़ करते हैं गैलरी, ठीक है। और ग्रोव का मतलब कि ये होता है कि small orchard of trees, orchard का मतलब होता है बागीचा, ठीक है, तो जो बागीचा के लिए यूज़ कर सकते हैं उसके लिए ग्रोव भी यूज़ कर सकते हैं हम लोग। हेमलेट का मतलब होता है, हेमलेट का मतलब होता है group of group of houses in the in a village. तो ये देख रहे हैं, ये गांव दिख रहा है, यहाँ पे कुछ क्या है, ग्रुप एक हाउसेज जो है एक साथ हैं, उनके लिए यूज़ करते हैं हेमलेट। नेक्स्ट है हमारा हॉल। हॉल का मतलब होता है number of fishes in a net caught in a time. एक बार में बहुत सारी मछलियाँ अगर आपको आ, जाल में आ जाए तो उसके लिए यूज़ करते हैं हॉल, ठीक है। बहुत बार देखिएगा कि आ, जाल में बहुत सारे बहुत सारे मछलियाँ एक साथ ही आ जाती है तो उसके लिए यूज़ करते हैं हॉल। नेक्स्ट है हमारा हीप। हीप का मतलब होता है ढेर, ठीक है। तो स्टोन का ढेर हो सकता है या फिर रुइंस। रुइंस का मतलब ये नहीं, रू, रुइन का मतलब क्या होता है? तबाह कर देना, बस बर्बाद कर देना, लेकिन यहाँ पे रुइंस लिखा हुआ है, इसका मतलब होता है जैसे कोई घर उर गिर गया तो उसका जो कोरा कोरा का कट करकट होता है, बड़ा बड़ा पत्थर होता है, ठीक है, या कोई चीज़ जैसे हर एक हर एक माल को जो देते हैं हम लोग, माने कोई भी चीज़ इधर उधर बिखरा पड़ा है उसके लिए यूज़ करते हैं रुइंस, ठीक है। या कोई घर गिर गया तो उससे जो ढेर बनता है उसके लिए यूज़ करते हैं रुइंस। तो हिप का मतलब क्या होता है? ढेर होता है। हर्ड का मतलब क्या होता है? झुंड होता है। A large group of animals live that live together, एक साथ रहते हैं तो उनको बोलते हैं हर्ड बोलते हैं, ठीक है। हाइव का मतलब क्या होता है? छाता, जो इसका मधुमक्खी का छाता होता है, तो ये भी बोल सकते हैं ग्रुप ऑफ बीज या स्वॉर्म ऑफ बीज, यानी कि मधुमक्खी का जो छाता होता है उसके लिए यूज़ करते हैं हाइव। नेक्स्ट है हमारा होस्ट। होस्ट का मतलब होता है मेजबान, ठीक है। नेक्स्ट है होर्ड। होर्ड का मतलब क्या होता है? होर्ड का मतलब अगर ग्रुप ऑफ रोबर्स हो या ग्रुप ऑफ पीपल के लिए भी यूज़ होता है, लेकिन अच्छा होगा कि आप ग्रुप ऑफ रोबर्स के लिए यूज़ करो कि बहुत सारे लुटेरे हैं एक साथ, तो उसके लिए यूज़ करते हैं होर्ड। जंबल का मतलब क्या होता है? An untidy collection of things, यानी कि अनटाइडी का मतलब ये होता है कि किसी चीज़ को हम सिक्वेंशियली कलेक्ट नहीं कर रहे हैं, उल्टा पुल्टा है पूरा, ठीक है, उसके लिए यूज़ करते हैं अनटाइडी। असेंबल तो है लेकिन उभर खाबर असेंबल है, ठीक है, तो उसके लिए यूज़ कर, उसके लिए जो टर्म यूज़ करते हैं वो है जंबल। जंबल का मतलब कुछ भी उभर खाबर, जैसे आ, कोई अगर कोई आ, कोई नए लोग आते हैं हमारे रूम पे तो हम लोग क्या करते हैं, जल्दी से हर चीज़ को इधर उधर समेट करके जल्दी से फेंक देते हैं, रख देते हैं कहीं और, ठीक है, तो वो क्या हो जाता है, जंबल हो जाता है, ठीक है, यानी कि किसी को किसी को सिक्वेंशियली अरेंज नहीं किया, अच्छे से अरेंज नहीं किया, ऐसे ही सिर्फ ये कर दिए, जमा कर दिए, उसको बोलते हैं जंबल। नेक्स्ट हमारा लिटर। लिट लीटर का मतलब होता है क्या कि यंग पिग्स जो होते हैं उनके लिए यूज़ होता है, या फिर जब छोटे छोटे ये होते हैं डॉग, जब डॉग जब बर्थ देता है तो बहुत सारे बच्चे होते हैं उनके, तो उसके लिए भी यूज़ करते हैं लीटर, ठीक है, या यंग पिग के लिए भी यूज़ करते हैं litter. Group of young pigs, यानी कि जब देखिएगा सुअर के साथ बहुत सारे उसके छोटे छोटे बच्चे घूमते रहते हैं, तो उस ग्रुप को क्या बोलेंगे, लीटर बोलेंगे। या फिर डॉग जब बर्थ देता है बहुत सारे बच्चे को एक साथ, तो उसको भी क्या बोलेंगे, लीटर बोलेंगे। नेक्स्ट क्या है, लॉक। लॉक का मतलब ये, लॉक का मतलब वो ताला वाला ताला चाबी वाला लॉक नहीं, यहाँ का मतलब क्या है, ग्रुप, अगर बहुत सारे बाल एकजुट हो जाएं, जैसे किसी का घुंघरालू बाल होता है, ठीक है, ए सेक्शन ऑफ हेयर, यानी कि बहुत सारे घुंघरालू बाल हो सकते हैं एक साथ जुड़ जाए, या बहुत सारे आजकल स्टाइल भी होता है कि एक साथ जोड़ देते हैं, तो उसके लिए भी यूज़ करते हैं लॉक। नेक्स्ट है हमारा ऑर्डर, ऑर्डर का मतलब होता है a society of knights monk live under the same rule, यानी कि अगर सेम रूल में रहा जाए, सब कोई एक सोसाइटी एक सेम रूल को फॉलो कर रहा है या मोंक्स लोग एक, एक ही सेम रूल को फॉलो कर रहे हैं, उसके लिए यूज़ करते हैं ऑर्डर। नेक्स्ट हमारा पैनल। पैनल का मतलब होता है a small group of inspectors और एग्जामिनर्स फॉर इन्वेस्टिगेशन। पैनल जैसे, अ, पैनल का मतलब ये होता है कि अगर एक छोटा सा ग्रुप है इंस्पेक्टर का या जो लोग एग्जामिन करने के लिए आते हैं, इन्वेस्टिगेशन करने के लिए आते हैं, उनका जो ग्रुप होता है उनके लिए यूज़ करते हैं पैनल। नेक्स्ट है हमारा पोल्ट्री। पोल्ट्री का मतलब समझ रहे हैं क्या होता है, जिससे हम लोग को चिकन या फिर एग मिलता है, ठीक है। तो और फॉल्स, फॉल्स का मतलब वही मुर्गी, मुर्गा, चिकन जो भी मिलता है, ठीक है। फॉल्स और डक्स ईटीसी। यहाँ पे <clears throat> फॉल्स की बात करें, फॉल्स का मतलब क्या होता है कि पोल्ट्री वाला जो होता है उसमें मुर्गी भी हो सकता है और भी तरह तरह के डक भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो फॉल्स के अंदर सारे कुछ आ जाते हैं, तो ग्रुप ऑफ फॉल्स के लिए यूज़ करते हैं पोल्ट्री। नेक्स्ट है हमारा पोशी। पोश का मतलब क्या होता है, ग्रुप ऑफ पुलिसमैन, यानी कि सिपाहियों का जो दल होता है उसके लिए यूज़ करते हैं पोशी, ठीक है। नेक्स्ट रोजरी। रोजरी का मतलब होता है स्ट्रिंग ऑफ बीड्स, यानी कि अगर जो बीड्स मतलब मा-, बीड्स मतलब मोती जो होता है उसका जो अगर माला है, स्ट्रिंग है, धागा में लपेटा हुआ है, बहुत सारे बीड्स हैं, तो उसके लिए यूज़ करते हैं रोजरी। रोजरी मतलब माला भी बोल सकते हैं आप उनको, ठीक है। स्कूल, स्कूल मतलब क्या होता है, एक ग्रुप ऑफ थिंकर्स और learn man sharing similar ideas, जहाँ पे सेम आइडियाज़ सीखे जाते हैं, ठीक है, या सिमिलर थिंकर लोग रहते हैं एक साथ, उसके लिए। सी का मतलब क्या होता है, सी का मतलब ट्रबल, डिफिकल्ट, केयर्स। केयर्स का मतलब यहाँ पे होता है ट्रबल्स, है ना। तो सी का मतलब ये आ, ये, ये आया एक्चुअली किससे, इडम से। तो बोलता है ना मैं तो बीच समुंदर में हूँ, मेरा क्या, क्या हाल पूछते हो। तो सी का मतलब यहाँ पे क्या है, ट्रबल्स है, ठीक है, डिफिकल्टीज है। उसके बाद सीरीज का मतलब क्या होता है, a number of similar events के लिए यूज़ करते हैं सीरीज। सिमिलर इवेंट हो, तक, हो सकता है, मैचेस हो सकता है, या फिर लेक्चर्स के लिए यूज़ करते हैं सीरीज। नेक्स्ट है हमारा शॉल। शॉल का मतलब होता है a large number of fish swimming together. तो आप लोग अगर गांव वगैरह में देखे होंगे या फिर एक्वेरियम में भी, एक्वेरियम में तो कम देखने को मिलता है, या समुंदर वगैरह में मूवी वगैरह में देखे होंगे तो पता चलता है कि बहुत सारी मछलियाँ ना एक ग्रुप बना करके घूमती रहती है, ठीक है। तो बहुत सारी मछलियाँ जब एक साथ स्विम करती है उसके लिए यूज़ करते हैं सॉल, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा सीफ। सीफ का मतलब एक्चुअली क्या होता है, जो गो, वीट का या कोन का ढेर होता है, जैसे हम लोग छोटा-छोटा गिट्ठा बना के क्या करते हैं उसको एक ढेर में बना देते हैं, तो उसके लिए यूज़ करते हैं सीफ। सीफ का मतलब क्या होता है, ग्रुप ऑफ कोन्स या फिर वीट। ये देख रहे हैं, ये छोटा-छोटा बांध करके इसको क्या कर दिया, एक ढेर टाइप का बना दिया है, तो उसके लिए यूज़ करते हैं सीफ। नेक्स्ट है हमारा स्ट्रिंग। स्ट्रिंग का, का मतलब क्या होता है, a sequence of similar items, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा स्ट्रीम। स्ट्रीम का मतलब होता है, स्ट्रीम मतलब वो भी सुनेंगे कि पानी का फ्लो के लिए भी स्ट्रीम यूज़ करते हैं। तो अगर कंटिन्यूअस फ्लो है विजिटर्स का या पीपल का, उसके लिए भी यूज़ करते हैं। अगर लोग आ, लोगों का आना जाना लगा हुआ रहे तो उसके लिए भी यूज़ करते हैं स्ट्रीम।
नेक्स्ट स्वीट स्वीट का मतलब होता है a set of flowers room furniture यानी कमरों का जो सेट होता है उसके लिए यूज़ करते हैं सूट, ठीक है। नेक्स्ट स्वीट यूज़ करते हैं। और सूट का मतलब ये होता है a set of clothes made of same fabrics, यानी कि जैसे हम लोग बोलते हैं थ्री पीस का सूट दिया है, थ्री थ्री पीस सूट दिया है, ऐसे कुछ बोलते हैं शायद, ठीक है। तो सूट का मतलब ये होता है कि एक सेट ऑफ क्लोथ्स हैं जिसमें कपड़ा पैंट भी हो रहा है, शर्ट भी हो रहा है, टाई वगैरह भी हो जा रहा है, तो उसके लिए यूज़ करते हैं शूट यूज सूट यूज़ करते हैं set of clothes made of same fabric, एक ही एक ही कपड़ा का बना हुआ, एक ही फैब्रिक का बना हुआ बहुत सारे क्या है क्लोथ्स हैं। सिलेबस, सिलेबस का मतलब क्या होता है? द टॉपिक्स ऑफ स्टडीज़, यानी कि जो हम लोग को टॉपिक्स पढ़ने हैं उनके लिए यूज़ करते हैं सिलेबस। स्वॉर्म का मतलब क्या होता है? अभी थोड़ी देर पढ़े, पहले पढ़े थे लोकास्ट। लोकास्ट का मतलब क्या था? ग्रास होपर टाइप का दिखता है, ठीक है, ग्रास होपर भी बोल सकते हैं, जो क्या करता है खेत उत को बर्बाद कर देता है। अगर उन लोग उसका ग्रुप की बात करें तो उसके लिए यूज़ करते हैं स्वाम, या फिर मक्खी के लिए यूज़ करते हैं, मक्खी का ग्रुप अगर है तो उसके लिए भी स्वाम यूज़ करते हैं। बीज यानी कि मधु मधुमक्खी जो है उसका अगर ग्रुप है तो भी यूज़ करते हैं, या फिर चूंटियों का ग्रुप के लिए भी स्वाम यूज़ करते हैं। स्वाम किस किस के लिए यूज़ करते हैं? मक्खी के लिए, लोकास्ट यानी कि ग्रास होपर के लिए भी उसका जो ग्रुप होता है उसके लिए भी यूज़ करते हैं, बीज के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, और एंड्स के लिए भी यूज़ करते हैं, कर सकते हैं स्वाम। नेक्स्ट है हमारा ट्रस। तो ट्रस एक जो है फिजिक्स में फिजिक्स में हायर क्लास में पढ़ाया जाता है। एक्चुअली ट्रस मतलब क्या होता है कि एक फ्रेम है, ठीक है, ये जो ब्रिज वगैरह देखते हैं ना हम लोग, बार लगा हुआ रहता है, ऊपर से लग, लगा हुआ रहता है, बार वगैरह लगा हुआ रहता है, ठीक है, रॉफ्टर्स रहता है, पोस्ट रहता है, ठीक है, तो ये पूरा जो कलेक्शन है इसी को बोलते हैं ट्रस, ठीक है। ये जो ब्रिज देख रहे हैं इसको क्या बोलते हैं? ट्रस बोलते हैं, इस तरह के। नेक्स्ट है हमारा सिंडिकेट। सिंडिकेट का मतलब होता है एक group of merchant of common interest, यानी कि मर्चेंट का मतलब क्या होता है? व्यापारी जो होते हैं, जिन आ, जिन व्यापारियों का सेम इंटरेस्ट हो उनके लिए यूज़ करते हैं सिंडिकेट। मर्चेंट का मतलब व्यापारी होता है, व्यापारी भी बोल सकते हैं। टीम का मतलब क्या होता है? ग्रुप ऑफ प्लेयर्स। तो ग्रुप टीम में क्या होता है? ग्रुप ऑफ प्लेयर्स भी हो सकते हैं, हॉर्सेज भी हो सकते हैं या ऑक्सीन भी हो सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा थ्रोंग। थ्रोंग का मतलब होता है लार्ज क्राउड ऑफ पीपल और एनिमल्स, ठीक है, उसके लिए यूज़ करते हैं थ्रोंग। नेक्स्ट है टिश्यू। टिश्यू हम लोग पढ़े बायोलॉजी में भी पढ़ते हैं। टिश्यू का मतलब वो ये वाला टिश्यू नहीं, ठीक है, तो एक्चुअल में टिश्यू है क्या यहाँ पे?
ग्रुप ऑफ लाइज यानी कि बहुत सारा झूठ अगर है, क्राइम्स है बहुत सारा एक साथ, तो उसके लिए यूज़ करते हैं टिश्यू। नेक्स्ट है हमारा ट्रूप। ट्रूप का मतलब क्या होता है? ग्रुप ऑफ आर्टिस्ट, डांसर। और एक्रोबेट्स का मतलब क्या होता है? एक्रोबेट्स का मतलब होता है जो जो अलग अलग तरह का आर्ट दिखाते हैं, जैसे रस्सी पे चलना और इधर से उधर कूद जाना, ठीक है, जैसे सर्कस वगैरह में होता है, ठीक है, तो वो उसके लिए यूज़ करते हैं एक्रोबेट्स। तो जब ग्रुप ऑफ आर्टिस्ट या डांसर्स या एक्रोबेट्स एक साथ हो, उसके लिए यूज़ करते हैं ट्रूप। नेक्स्ट है हमारा टॉरेंट। टॉरेंट का मतलब ये होता है गालियों का बौछार, ठीक है, जैसे गाली एक कोई आदमी होता है जो बहुत सारी गाली गालियाँ देते रहता है, तो अगर गाली बहुत ज़्यादा है तो उसके लिए यूज़ करते हैं टॉरेंट। या मूसलाधार बारिश बारिश के लिए भी क्या करते हैं, टॉरेंट यूज़ करते हैं। तो टॉरेंट मतलब होता है या तो मूसलाधार बारिश हो या गाली बहुत ज़्यादा हो, उसके लिए यूज़ करते हैं टॉरेंट। नेक्स्ट है हमारा टॉफ्ट। टॉफ्ट का मतलब थोड़ी देर पहले पढ़े थे हम लोग, लॉक। लॉक मतलब बालों का जो झुंड होता है या बालों का इंटेंगल्ड हो जाना, ये घुंघरालू बाल जिसके लिए बोलते हैं, ठीक है। और ये भी टॉफ, लॉक बोलिए या टॉफ बोलिए, दोनों लगभग लगभग सिमिलर है, ठीक है। ये थ्रेड के लिए यूज़ हो सकता है, ग्रास के लिए हो सकता है, हेयर के लिए, यानी कि group of hairs, grass, thread. तो ग्रुप ऑफ हेयर्स कैसे बन सकता है? जैसे <clears throat> किसी के घुंघरालू बाल है या फिर कोई आजकल फैशन हो गया कि बालों को क्या करते हैं, कुछ आगे एक ग्रुप बना करके आगे क्या करते हैं, आगे लटकने देते हैं, तो उस तरह का जो ये होता है उस तरह के लिए यूज़ करते हैं टॉफ्ट, यानी कि ग्रुप ऑफ हेयर्स या ग्रुप ऑफ ग्रास। नेक्स्ट है हमारा यूनियन। यूनियन मतलब संगठन होता है, पॉलिटिकल यूनिट भी होता है, political unit containing a number of states, ठीक है। जैसे हमारा हमारा इंडिया जो है क्या है, यूनियन ऑफ स्टेट्स है, ठीक है, यानी कि समूह है, स्टेट्स का समूह है, उसके लिए भी यूज़ करते हैं यूनियन। और बैरेज का मतलब ये होता है, बैरेज मतलब एक तो ये होता है कि जिससे पानी बहता है, जिसमें जहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी भी प्रोड्यूस कर सकते हैं, ठीक है। तो बैरेज का और एक का मतलब क्या होता है कि ग्रुप ऑफ क्वेश्चंस अगर हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस का कलेक्शन है, तो उसके लिए यूज़ करते हैं बैरेज, यानी कि ग्रुप ऑफ क्वेश्चंस। वॉली का मतलब ये होता है नंबर ऑफ एरोज, जैसे आ, वो कौन सी मूवी आई थी आभास की, जिसमें बहुत सारे तीर एक साथ चलाते हैं, ठीक है, और या फिर बहुत सारे स्टोन एक साथ, या फिर एब्यूजेस, फिर से आ गया गाली वाला, तो गाली के लिए भी क्या हो जाएगा, वॉली हो जाएगा। वॉली का मतलब यानी कि नंबर ऑफ एरोज एक साथ, जैसे वो आवाज़ की कौन सी मूवी मुझे तो याद नहीं आ रही है, ठीक है, बहुत ज़्यादा फेमस हुई थी, तो वो वाली मूवी में बहुत सारे एरोज एक साथ चलाते हैं, तो नंबर ऑफ एरोज अगर बहुत ज़्यादा है या फिर स्टोन बहुत ज़्यादा है, पत्थर या गालियाँ बहुत ज़्यादा हैं, उसके लिए भी यूज़ करते हैं वॉली। नेक्स्ट है हमारा वर्ल्ड। तो सी का मतलब था क्या, सी का मतलब होता है ट्रबल, केयर्स था, है ना, डिफ़िकल्ट था, तो वर्ल्ड का मतलब भी सेम होता है, ऑफ केयर्स होता है, ट्रबल होता है, यानी कि जैसे मैं, मैं तो बीच बीच समुंदर में हूँ, तो उसका मतलब सब मुसीबत में है। और ये भी होता है कि अगर इसमें है कि वर्ल्ड का मतलब भी यही होता है, ठीक है।